हेलो बच्चों, आज हम सेकंड चैप्टर करेंगे Honeysuckle क्लास सिक्स बुक का। तो पढ़ने के पहले हमारा, हमारे बुक में दिया है बिफोर यू रीड, तो हमें बुक की एक लाइन पे फोकस करना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं। Before you read, you may know that the dog and wolf are closely related. आप ये जानते होंगे कि डॉग और वुल्फ, वुल्फ मतलब क्या होता है भेड़िया, डॉग मतलब होता है कुत्ता, ये दोनों एक जैसे ही होते हैं। You may also know something about how over the centuries, आप ये भी जानते होंगे कुछ इसके बारे में भी कि सेंचुरीज पहले, शतक शतकों पहले human beings have domesticated and tames wild tamed wild animals. Human beings ने जंगली जानवरों को पाला है, उन्हें डोमेस्टिकेट किया है, घर में पालना स्टार्ट किया। Here is a story about how the dog became a tame animal. यहाँ पे एक कहानी है इस बारे में कि डॉग एक पालतू जानवर कैसे बना। तो अब पैराग्राफ पे आते हैं। Dogs were once their own masters and lived the way wolves do. Dogs पहले क्या होता था कि वो खुद की अपनी मर्जी के मालिक थे और उस तरह जीते थे जैसे कि भेड़िए जीते हैं, इन फ्रीडम, आज़ादी से। Until a dog was born who was ill pleased with this way of life. तब तक वो ऐसे खुल के अपनी आज़ादी में रहते थे जब तक एक डॉग, एक कुत्ता पैदा नहीं हुआ जो अपने इस तरीके की ज़िंदगी से उसे खुशी नहीं मिलती थी, उसे इल प्लीज्ड मतलब वो खुश नहीं था इस तरह की ज़िंदगी से। He was sick and tired of wandering about by himself, looking for food and being frightened for those who ever who were strong, uh, stronger than he. वो बीमार था, मतलब उसे ये पसंद नहीं था। यहाँ बीमार का मतलब है वो राज़ी नहीं था। And tired of wandering about himself, वो अकेले घूम घूम कर थक गया था। वो अब और ऐसे घूमना नहीं चाहता था अकेले, जो खाना वो खोज रहा है उसके लिए, और हमेशा डरा हुआ रहना, उसे डरा रहना पड़ता था ना, जो उससे स्ट्रॉन्ग एनिमल्स है उससे वो डरता था, तो उसे वो ऐसी ज़िंदगी नहीं पसंद थी। He thought it over and decided that the best thing for him to do was to become the servant of one who was stronger than anyone on earth. उसने इसे बार बार सोचा। He thought it over. यहाँ पे आ, किसी पॉइंट को हम सोचते हैं, उस पर डिस्कशन करते हैं, तो हम कहेंगे He thought it over and decided that the best thing for him और उसके लिए जो बेस्ट चीज़ था जो वो कर सकता था was to become the servant of one who was stronger than anyone of on the earth और उसे ऐसी ज़िंदगी जीने के लिए उसका सर्वेंट उसका नौकर बनना पड़ता जो अर्थ पे सबसे ज़्यादा ताकतवर है, सबसे ज़्यादा पावरफुल है। And he set out to find such a master और वो निकल गया इस तरह का मास्टर इस तरह का मालिक ढूँढने के लिए। He walked and he walked and he met a kinsman of his वो चलता, चला चला, चलता ही गया और फिर उससे एक अपना रिलेटिव मिला किंसमैन मिला। किंसमैन मतलब जो हमारे खून के रिश्तेदार हैं, वो किंसमैन है हमारे। तो उसे एक किंसमैन मिला, एक बड़ा सा भेड़िया a big wolf who was as strong as he was fierce एक बड़ा सा भेड़िया उसे मिला जो उसके, उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था क्योंकि वो फ्राइटनिंग था, डरावना था फियर्स था वायलेंट था, झगड़ा करता था। Where are you going dog the wolf asked भेड़िए ने कुत्ते से पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो? I am looking for someone to take up service with मैं किसी को खोज रहा हूँ कि मैं उनका नौकर बन बन पाऊँ, उनका, उनकी सेवा के लिए, उन, उन्हें सर्विस देने के लिए मैं किसी को खोज रहा हूँ। Would you like to be my master wolf क्या तुम मेरे मास्टर बनना चाहोगे? क्या तुम मुझे अपना सर्वेंट बनाना चाहोगे, भेड़िए? I don't see why not the wolf said wolf ने कहा हाँ मुझे तो तुम्हें अपना सर्वेंट नहीं बनाने के लिए कोई रीज़न नहीं दिख रहा। And this agreed upon the two of them went on together और जब भेड़िया भी मान गया, कुत्ता भी मान गया, कुत्ते को तो चाहिए ही था तो फिर दोनों एक साथ आगे बढ़ गए। They walked and they walked and all of a sudden the wolf lifted his nose, sniffed, darted quickly off the path and into the bushes. वो चल रहे चल रहे चलते ही गए और अचानक से वुल्फ ने अपनी नाक ऊपर उठाई, स्निफ किया, कुछ सूंघा एंड डार्टेड क्विकली और पीछे अचानक से पीछे हट गया जिस रास्ते वो जा रहा था। डार्टेड क्विकली, डार्ट मतलब अचानक से, क्विकली मतलब जल्दी से, ऑफ the path मतलब उस रास्ते से अलग हटकर, एंड इनटू the bushes और कहाँ चला गया, झाड़ियों में चला गया, and crept deeper into the forest और फिर और घने जंगल में, घने जंगल की ओर आगे बढ़ गया। The dog was much surprised dog को बड़ा आश्चर्य हुआ। What's come over you master आपके ऊपर क्या आ गया, आपसे कौन बड़ा है, आपको किस चीज़ का डर लग रहा है? He asked उसने पूछा। What has frightened you so आपने आ, आपको किस चीज़ ने इतना डरा दिया? Can't you see there's a bear out there क्या तुम्हें दिख नहीं रहा? बाहर एक बियर है। बियर मतलब भालू। And he might eat up both of us you and me और वो आकर हम दोनों को खा सकता है, तुम्हें भी और मुझे भी। Seeing that the bear was stronger than the wolf तो उसने ये देखा कि भालू भेड़िए से ज़्यादा ताकतवर था। तो dog decided to take up service with him and he left the wolf and asked the bear to be his master. क्योंकि बियर स्ट्रॉन्गर था वुल्फ से तो डॉग ने डिसाइड किया कि वो सर्विस लेगा किसकी? बियर की, वो भालू की सेवा करेगा। And he left the wolf और वो उसने भेड़िए को छोड़ दिया और बियर से पूछा कि तुम क्या मेरे मास्टर बनोगे? The bear agreed to agreed to this readily और बियर तुरंत मान गया एंड सेड और उसने कहा let us go and find a herd of cows चलो अब हम चलते हैं और गाय का कोई झुंड खोजते हैं। हर्ड क्या होता है? जो जानवर एक साथ रहते हैं उन्हें हम हर्ड कहते हैं। एक ग्रुप के एक तरह के जानवर एक साथ रहेंगे तो हम कहेंगे herd of cows, herd of sheep या फिर शीप के लिए फ्लॉक वर्ड भी यूज़ होता है। And then we can both eat our fill. हम लोग चलो चलते हैं, गायों का झुंड खोजते हैं, फिर मैं एक गाय को मारूँगा और फिर हम दोनों पेट भर कर खा सकेंगे। They walked on और वो थोड़ी दूर चले and soon saw a herd of cows और फिर उन्हें जल्दी ही गायों का झुंड दिख गया। But just as they were about to come up to it they were stopped by a terrible noise. पर जैसे ही वो वहाँ जा उन गायों तक पहुँचने ही वाले थे तो उन्हें एक भयानक सी अचानक से आवाज़ से वो रुक गए। The cows were mooing loudly. जो गाय थे उन्होंने बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ स्टार्ट कर दी थी। उन्होंने मुँह करना स्टार्ट कर दिया था। काऊ क्या करती है? माऊ करती है। और वो बहुत ज़ोर ज़ोर से अपनी आवाज़ निकाल रहे थे और पैनिक में रन कर रहे थे, मतलब इधर से उधर भाग रहे थे घबराकर, पैनिक होकर। इन ऑल डायरेक्शन, सारे दिशाओं में इधर से उधर गाय जा रही थी। The bear looked out from behind a tree. Bear tree के पीछे से छुप के झांकता है। And then he too ran hastily deeper into the forest. और फिर वो भी जल्दी से, हैस्टली मतलब फास्ट, क्विकली वो घने जंगल की ओर अंदर आ गया। Now why did I have to come here, said he to the dog.
उसने पूछा कि तुम मुझे बताओ कि मुझे यहाँ क्यों आना पड़ा? उसने डॉग से पूछा। और फिर खुद ही आंसर दिया it is the lion who rules the forest in these parts इन सारे जंगल के, इन सारे कोनों में, इन सारे टुकड़ों में जंगल का राजा शेर है। शेर यहाँ पे, शेर का इलाका है ये। The lion who is he ये लायन कौन है? मैं तो नहीं पहचानता। Don't you know क्या तुम्हें नहीं पता? He is the strongest beast on earth तुम्हें नहीं पता ये तो अर्थ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट जानवर है। बीस्ट मतलब जानवर। अर्थ का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जानवर है ये। And off the dog went to ask the lion to be his master तो यहाँ पे फिर से कुत्ते को दिख गया। ओ, एक पैराग्राफ छूट गया बच्चों sorry well then I will say goodbye to you हाँ तो मैं तुम्हें बाय बाय बोल दूँगा बियर भालू, सुनो मैं अब तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ। I want a master who is stronger than anyone on earth मुझे एक मास्टर चाहिए जो धरती पे सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। और फिर क्या हुआ? अब डॉग लायन के पास गया, उससे पूछने कि क्या तुम मेरे मास्टर बनोगे? The lion agreed to it lion तुरंत मान गया। And the dog stayed with him and served him for a long long time lion इस बात को मान गया। डॉग उसके साथ बहुत दिनों तक रहा, उसे बहुत लंबे समय तक उसने लायन की सेवा की। It was a good life उसकी ज़िंदगी अच्छी थी। डॉग को अब अब उसकी ज़िंदगी पसंद आ रही थी। And he had nothing to complain of और अब उसे शिकायत, कोई शिकायत नहीं थी अपनी ज़िंदगी से, वो अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश था। For there was no longer beast no stronger beast in the forest than the lion क्योंकि लायन से ज़्यादा ताकतवर तो जंगल में कोई नहीं था। और फिर जो सबसे ताकतवर होता है, उसके नौकर को कौन कोई थोड़ी कोई कष्ट पहुंचाएगा, कोई नुकसान पहुंचाएगा। तो फिर डॉग को भी कोई तंग नहीं करना करने की हिम्मत किसी में नहीं थी। डॉग को भी कोई परेशान नहीं करता था, इरिटेट नहीं करता था। बट वन डे, पर एक दिन, the two of them were walking side by side along a path that ran amid bare cliffs. वो दोनों एक दिन बगल बगल में चल रहे थे, जैसे मैं तुम्हारे साथ, तुम मेरे बगल में। साइड बाय साइड चलना कहते हैं। अलोंग अ पाथ, एक रास्ते के आगे चल रहे थे, रास्ते को पकड़कर। That ran amid bare cliffs, जो कि बेयर क्लिफ्स के बीच में से गुजरता था। अमिड मतलब बीच में से, बेयर मतलब खाली, क्लिफ मतलब क्या होता है, एक स्टीप मतलब उसमें ढलान जो होती है ना, वो बिल्कुल खड़ी चट्टान जो होती है ना, चढ़ने में नहीं बने वैसा क्लिफ उसे कहते हैं। तो मेरे पास इमेज है, मैं दिखाती हूँ, एक मिनट।
हाँ तो जैसा हम देख सकते हैं, ये रहा क्लिफ। ये एक क्लिफ है, इसकी ढलान आप देख रहे हैं, इसमें चढ़ने में नहीं बनेगा। तो इसी क्लिफ के साइड साइड पे कोई रास्ता था, वो दोनों उसी रास्ते से गुजर रहे थे। और तब क्या होता है, when all of a sudden the lion stopped. तो क्या होता है, अचानक से लायन जो है वो रुक जाता है। He gave a great roar and struck the ground angrily with his paw. उसने एक बहुत बड़ी सी दहाड़ लगाई, great roar, and struck the ground angrily, और फिर ग्राउंड पे अपना पाव पटका। पाव क्या होता है, जिसमें नाखून जो होते हैं ना, बिल्ली के पैर को हम पाव कहते हैं, लायन के पैर को पाव कहते हैं। तो लायन भी क्या है, एक बड़ी बिल्ली ही है, तो उसे भी हम पाव कह रहे हैं। तो उसने अपने पैर से ग्राउंड पे गुस्से से एक बार अपना पैर पटका और इतना फोर्स उसने लगाया कि वहाँ पे गड्ढा बन गया था, एक छोटा सा छेद हो गया था। Then he began to back away very quietly, और फिर वो धीरे धीरे पीछे खिसकना स्टार्ट किया, पीछे आने लगा, पीछे की ओर जाने लगा चुपचाप। What is it master, is anything wrong, asked the dog surprised. Dog ने आश्चर्य से पूछा, क्या हुआ मास्टर, कुछ गड़बड़ है क्या, मैं कुछ मदद करूं? I smell a man coming this way, the lion said. मुझे एक आदमी की स्मेल आ रही है, मैं डिटेक्ट कर सकता हूँ, मैं ये बता सकता हूँ कि इस रास्ते, जिस रास्ते पर हम हैं, उस रास्ते पर एक आदमी आ रहा है, मुझे उसकी स्मेल आ रही है। We'd better run for it or we'll be in trouble. हम, हमारे लिए ये अच्छा होगा कि हम यहाँ से चले जाएं, नहीं तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। Oh well, then I'll say goodbye to you. अच्छा तो ऐसा है, तो मैं आपको बाय बाय बोल दूंगा। लायन, शेर, अगर ऐसी बात है तो मैं आपको बाय बाय बोल देता हूँ, क्योंकि मुझे एक ऐसा मालिक चाहिए जो धरती पे सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो। And off the lion went to join the man and he stayed with him and served him faithfully. और फिर डॉग चला गया मैन के साथ जाने के लिए, और मैन के साथ ही अभी तक है। उसने उसे वफादारी से अपना कर्तव्य निभाया है जो डॉग को करना चाहिए। डॉग ने अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाई है, बहुत फेथफुल है, जिस पे हम विश्वास कर सकते हैं। This happened long long ago, ऐसा बहुत समय पहले हुआ था। But to this day the dog is man's most loyal servant and knows no other master. और आज तक डॉग इंसान का सबसे लॉयल सर्वेंट है, सबसे ईमानदार नौकर है, और डॉग को अभी तक कोई और मास्टर नहीं मिला है।
तो हम फिर से यहाँ इम्पोर्टेंट वर्ड्स दिए हैं, हम उसे रिव्यू करेंगे। पहला वर्ड है इल प्लीज्ड। इल मतलब सबको पता होगा, इल मतलब बीमार होना, प्लीज्ड मतलब पसंद आना। तो जो बीमार, यहाँ पे आप समझ रहे हैं नेगेटिव वे में प्लीज्ड को यूज़ किया गया है। तो old fashion way of saying not happy. पुराने ज़माने में इल प्लीज्ड का, इल प्लीज्ड मतलब not happy को लोग इल प्लीज्ड कहते थे। आगे चलते हैं, kinsman, old fashion word for a relative. हाँ, तो किंसमैन किसे हम यूज़ कर रहे हैं? पुराने ज़माने में एक रिलेटिव को किंसमैन बोला जाता था। फियर्स मतलब जो भयानक दिखता हो, खतरनाक हो, झगड़ालू हो। Take up service with, become the servant of. Take up service with मतलब उन्हें सर्व करना स्टार्ट करना, किसी की सेवा करना, तो नौकर बनना, सिंपल सी बात है। डार्टेड, डार्टेड मतलब जल्दी से हट जाना वहाँ से, अचानक से। Come over you, affected you, मैं कम ओवर you मतलब मैंने तुम पर जो प्रभाव डाला उसे हम कहेंगे she came over you. उस, आ, उसका इम्पैक्ट इतना ज़्यादा था कि वो तुमसे आगे हो गई। She came over you, तुम पर प्रभाव पड़ा उसका। Dared, to be brave enough to do something. Dared मतलब क्या हुआ? किसी चीज़ को करने की हिम्मत रखना, डेयर रखना। जैसे हम आ, सोचते हैं ना, आ, अच्छा छोड़िए। क्लिफ मतलब मैंने आपको वो दिखा दिया रॉक का इमेज है ना, often at the edge of the sea. Okay, जो सी के एज पे खास करके होता है। ये देखिए इधर क्लिफ के बगल में हम देख पा रहे हैं कि पूरा विशाल सी है, ओशन है। तो ये कहाँ पे होता है? वाटर सोर्सेज, वाटर बॉडीज़ के आसपास होता है क्लिफ। और ये बहुत खड़ी चट्टान है। यहाँ चार पांच क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Why did the dog feel the need for a master? Dog को एक मास्टर की ज़रूरत क्यों थी? तो इसका आंसर ब्रैकेट में लिखा है ना वन कॉमा टू, इसका मीनिंग है कि इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हमें पैराग्राफ वन और टू में मिलेगा। तो मैंने आपको बताया कि डॉग को मास्टर की ज़रूरत क्यों थी, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं था, उसे क्या पसंद नहीं था, उसे अपने आप भट अकेले भटक कर खाना खोजना बिल्कुल पसंद नहीं था। उसे ऐसा कोई चाहिए था, उसे ऐसा मास्टर चाहिए था जिसके डर से कोई और जानवर उसे परेशान न करे।
क्योंकि उसे अपने से बड़े जानवरों से बहुत डर लगता था। तो आप इसे इंग्लिश में लिख लेंगे, मुझे विश्वास है। हाँ तो सेकंड क्वेश्चन है who did he first choose as his master तो डॉग ने अपने मास्टर के रूप में पहले किसे चुना था? पहले डॉग ने वुल्फ को चुना था। Why did he leave that master उसने वुल्फ को क्यों छोड़ दिया? क्योंकि वुल्फ से स्ट्रॉन्गर उसे मिल गया था। बेयर मिल गया था। वुल्फ बेयर को देख के भाग रहा था। यानी वुल्फ बेयर से डरता था। इसका अर्थ ये हुआ कि बेयर ज़्यादा स्ट्रांग है तो वो फिर बेयर के पास चला गया था, इसलिए उसने अपने पहले मास्टर को छोड़ा था। Who did he choose next तो बेयर के मतलब फॉक्स के सॉरी यार, वुल्फ के बाद उसने किसे चुना? उसने बियर को चुना। तो लिखेंगे इसको भी इंग्लिश में, इसका आंसर पैराग्राफ थ्री पे मिलेगा। Why did he serve the lion for long time कुत्ते ने लायन की सेवा क्यों की इतने लंबे समय तक? इसका आंसर पैराग्राफ फोर पे मिलेगा। पर हमें इसका भी आता है क्योंकि लायन से स्ट्रॉन्गर उसे ज़्यादा अभी जंगल में कोई नहीं मिला। फिर बहुत टाइम बाद जंगल में कोई आदमी आया तो फिर उसे पता चला कि ओ ये तो लायन से भी ज़्यादा ताकतवर है ना? Who did he finally choose as his master and why तो लायन के बाद आखिरकार कहानी के अंत में डॉग ने अपना मास्टर किसे चुना है? तो हम देख सकते हैं कि डॉग ने ह्यूमंस को, इंसानों को अपना मास्टर चुना, क्योंकि वो लायन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे और आज तक ह्यूमन से स्ट्रॉन्ग जा, जानवर डॉग्स को नहीं मिले। ठीक है? इधर तो ग्रामर है, आप इतना बना लेंगे। ओके, thank you. जो समझ में नहीं आएगा वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।